नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज रांगेरा आप सभी का Dagur's Hub पर हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आइए हम एशिया महाद्वीप के संदर्भ में और चर्चा करते हैं। एशिया महाद्वीप के संदर्भ में अगर हम बात करें तो मित्रों एशिया महाद्वीप के संदर्भ में हम अध्ययन करना चाहेंगे कुछ महत्वपूर्ण या कुछ प्रमुख मरुस्थलों को लेकर अध्ययन करना चाहेंगे, कुछ महत्वपूर्ण मरुस्थल को लेकर अध्ययन करना चाहेंगे। और इन मरुस्थलों को लेकर हम बात करें मित्रों तो आपको इसके अंदर कुछ मरुस्थल देखने को मिलेंगे और इन मरुस्थलों की स्थितियां और नाम मैं आपको बताता हूं, आप देखिएगा जरा। ये आपके एशिया महाद्वीप आपको देखने को मिलता है। और मित्रों अगर एशिया महाद्वीप के संदर्भ में हम बात करते हैं तो एशिया महाद्वीप के संदर्भ में हमारे सामने कुछ क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और इन क्वेश्चनों को लेकर चर्चा करें तो आप देखिएगा हमें कुछ मरुस्थलों की स्थितियां देखने को मिलती है, जिसमें एक मरुस्थल हमें यहां पर पढ़ने को मिलता है, दूसरा मरुस्थल आपको यहां पर देखने को मिलता है, एक मरुस्थल आपको यहां पर देखने को मिलता है, एक मरुस्थलीय क्षेत्र आपको यहां पर देखने को मिलता है। और एक मरुस्थलीय क्षेत्र यहां पर देखने को। ये आपके पांच प्रमुख मरुस्थल ऐसे हैं जो आपके एशिया के संदर्भ में आपको अध्ययन करने को मिले। अब सबसे पहले इनके नाम के बारे में बात करें तो नंबर एक पर जो आपको मरुस्थल देखने को मिलता है इसे आपके कहा जाता है गोबी मरुस्थल, यह कहलाता है गोबी मरुस्थल। दूसरे नंबर पर यह जो मरुस्थल मिलता है इस मरुस्थल का नाम आपको पढ़ने को मिलता है तकला माकन मरुस्थल।
तकला माकन मरुस्थल। और मित्रों तीसरे नंबर पर जो यहां पर आपको ये मरुस्थल मिल रहा है, इस मरुस्थल का नाम है थार मरुस्थल, इसे कहा जाता है थार मरुस्थल। और दोस्तों ये जो चार नंबर पर है, इस चार नंबर के मरुस्थल का नाम है ईरान मरुस्थल के रूप में आपके देखने को मिलता है। पांच नंबर पर हम बात करते हैं तो पांच नंबर के मरुस्थल का नाम है अरब मरुस्थल, अरब मरुस्थल। तो दोस्तों आपको ये पांच मरुस्थलीय क्षेत्र देखने को मिलते हैं। पहला गोबी, तकलामाकन, थार, ईरान, अरब। अब बात की जाए इनके विस्तार को लेकर कि इन मरुस्थलीय क्षेत्रों का विस्तार हमें कहां पर देखने को मिलता है, तो मित्रों गोबी के मरुस्थल का जो विस्तार आपको मिलता है वह आपके दो देशों में देखने को मिलता है। मित्रों एक देश का नाम तो है मंगोलिया और दूसरे देश का नाम आपको देखने को मिलता है चीन। जबकि तकलामाकन मरुस्थल को लेकर हम बात करें तो तकलामाकन मरुस्थल का पूर्णतः विस्तार आपके कहां पर मिलता है, चीन देश में देखने को मिलता है। थार मरुस्थल को लेकर बात करें तो थार मरुस्थल फैला हुआ है भारत प्लस पाकिस्तान, दो देशों में इसका विस्तार मिलता है। जबकि ईरान के मरुस्थल का विस्तार नाम से भी प्रतीत हो रहा है आपको, ईरान देश के अंदर आपके इसका विस्तार फैला हुआ है। जबकि अरब के मरुस्थल को बात की जाती है तो अरब के मरुस्थल का विस्तार मिलता है अरब प्रायद्वीप में। अरब के प्रायद्वीप में इसका विस्तार देखने को मिलता है। तो ये तो हुई पांचों मरुस्थलों के नाम और लोकेशन को लेकर बातें। अब मित्रों हम बात करना चाहेंगे इन मरुस्थलों को लेकर हमारे एग्जाम का क्वेश्चन क्या-क्या बनता है। तो आपके एग्जाम के क्वेश्चन को लेकर बात करें तो आप सुनिएगा। सबसे पहले गोबी के मरुस्थल के बारे में बात करें तो गोबी के मरुस्थल के बारे में क्वेश्चन आता है कि इस गोबी मरुस्थल के अंदर आपको दो कुबड़ वाला एक ऊंट मिलता है और इस ऊंट का नाम आपको देखने को मिलता है बैक्ट्रियन। क्वेश्चन आता है बैक्ट्रियन किस मरुस्थल की विशेषता है, तो आपका आंसर आएगा गोबी के मरुस्थल की यह विशेषता देखने को मिलता है। जबकि तकलामाकन मरुस्थल को लेकर बात करें तो तकलामाकन मरुस्थल के बारे में आता है कि चीन के द्वारा यहां पर आपके परमाणु परीक्षण किए जाते हैं और परमाणु परीक्षण किए जाने के कारण इसे आपके परमाणु परीक्षण का केंद्र माना जाता है। जबकि थार के मरुस्थल को लेकर बात की जाए तो थार के मरुस्थल का क्वेश्चन आता है कि यह जो मरुस्थल है सर्वाधिक जैव विविधता, सर्वाधिक जैव विविधता वाला मरुस्थल है, या इसको आप कह सकते हो विश्व का सबसे आबाद जो मरुस्थल है, कि विश्व का सबसे आबाद जो मरुस्थल है वह आपके कौन सा कहलाता है, आपके थार के मरुस्थल के नाम से जाना जाता है। अगर हम बात करते हैं अरब मरुस्थल को लेकर या ईरान मरुस्थल को लेकर, तो ईरान मरुस्थल के बारे में क्वेश्चन आता है कि ईरान मरुस्थल का संबंध है ईरान देश में। और दूसरा क्वेश्चन आता है कि इस मरुस्थल को दो भागों में बांटा गया है, अर्थात दो भागों में बांटने का मतलब इसका ये जो भाग है यह भाग कहलाता है उत्तरी भाग, और इसके नीचे वाला जो भाग है मित्रों यह भाग कहलाता है दक्षिणी भाग। और अब एग्जाम में क्वेश्चन क्या आता है वो सुनेगा। एग्जाम में क्वेश्चन आता है ईरान मरुस्थल का जो उत्तरी भाग है वो अलग नाम से जाना जाता है, जबकि दक्षिणी भाग अलग नाम से जाना जाता है। दक्षिणी भाग को आपके कहा जाता है दस्त ए लूट के नाम से इसे जाना जाता है, इसे कहा जाता है दस्ते लूट। जबकि उत्तरी जो भाग है इस उत्तरी भाग को कहा जाता है दस्त ए काबिर, दस्त ए काबिर के नाम से जाना जाता है। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है कि दस्त ए काबिर का संबंध है तो आपकी ईरान के उत्तरी भाग से देखने को मिलता है। या क्वेश्चन आ जाता है दस्त ए लूट का संबंध है तो आपका आंसर आएगा दस्त ए लूट का संबंध कहां से है, आपके ईरान के दक्षिणी भाग से इसका संबंध देखने को मिलता है। मित्रों अरब के मरुस्थल को लेकर बात करें तो अरब के मरुस्थल के अंदर भी ठीक वही स्थिति पाई जाती है। इसे भी दो भागों में बांटा गया है कि इसके उत्तरी भाग को लोग एक विशेष नाम से जानते हैं और इस उत्तरी भाग को कहते हैं अन नैफुद के नाम से जाना जाता है इसे। जबकि मित्रों दक्षिणी भाग को लेकर बात करें तो दक्षिणी भाग को कहा जाता है रब या रुब अल खाली के नाम से इसे जाना जाता है, रब अल खाली या रुब अल खाली के नाम से इसको जाना जाता है। और ये अरब का मरुस्थल आपके लिए एग्जाम का एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनाता है कि अरब के मरुस्थल की बात करते हो तो दोस्तों पूरे विश्व में अगर हम बात करते हैं या चर्चा करते हैं सर्वाधिक, विश्व में सर्वाधिक आपके बात कर ली जाए पेट्रोलियम की, या बात कर ली जाती है खनिज तेल की, एक ही बात है, पेट्रोलियम बोलो या खनिज तेल, तो विश्व में सर्वाधिक आपके पेट्रोलियम व खनिज तेल का उत्पादन किस मरुस्थल में होता है? तो दोस्तों आपके आंसर आएगा किस मरुस्थल में होता है? अरब मरुस्थल में इसका सर्वाधिक उत्पादन देखने को मिलता है। तो दोस्तों हमने एशिया के संदर्भ में कितने मरुस्थल देखे? पांच मरुस्थल हमें देखने को मिलते हैं, जिसमें गोबी का मरुस्थल, तकलामाकन मरुस्थल, थार मरुस्थल, ईरान मरुस्थल और आपके अरब के मरुस्थल के रूप में देखने को मिलता है। इससे जरा और आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन बनता है इसी के संदर्भ में और आगे बढ़ते हैं कि हमने पाया कि यह है हमारा देश भारत, ये भारत, और भारत के यहां पर हमें देखने को मिलता है यह है श्रीलंका, ये भारत और ये श्रीलंका। और हमें पता है कि भारत और श्रीलंका के बारे में बात करें तो इन दोनों के मध्य हमें एक पुल देखने को मिलता है। और इस पुल को लेकर बात की जाए तो मित्रों बताया जाता है कि रामचंद्र के द्वारा इसका निर्माण किया जाता है, इसलिए इस पुल को नाम दे दिया गया राम सेतु। राम के द्वारा बनाया गया और सेतु का मतलब होता है पुल, इसलिए नाम मिल गया राम सेतु। दूसरा इसका नाम जानना चाहें तो अत्यधिक बड़े आकार के होने के कारण इसे मित्रों कहा जाता है आदम का पुल, इसे कहा जाता है। क्लियर है सर? और तीसरे नंबर पर हम बात करते हैं तो तीसरे नंबर पर इसका क्वेश्चन बनता है कि यह समुद्र में स्थित है और पुल है, पुल के लिए सेतु, समुद्र में स्थित होने के कारण इसे आपके कहा जाता है सेतु समुद्रम के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो दोस्तों बात आ जाए राम सेतु की, आदम के पुल की, सेतु समुद्रम की, तो बात एक ही देखने को मिलती है। अब बात आती है इसके एग्जाम के कुछ क्वेश्चन की। तो देखो पहला क्वेश्चन आता है इसके एग्जाम को लेकर कि आपके इस राम सेतु का विस्तार आपको कहां पर देखने को मिलता है। तो मित्रों अगर विस्तार को लेकर क्वेश्चन आ जाता है तो आप ध्यान रखिएगा इसका विस्तार दो देशों के मध्य मिलता है, भारत व श्रीलंका के मध्य आपके इसका विस्तार देखने को मिलता है कि भारत व श्रीलंका के मध्य इसका विस्तार पाया जाता है। दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं तो दूसरे नंबर पर हमारा क्वेश्चन बनता है कि हम जानना चाहते हैं यह आपके स्थित कहां पर है। स्थित का मतलब हमसे जलराशि के बारे में बात करना चाहते हैं। और मित्रों स्थिति को लेकर बात करें तो यह स्थित जहां पर है उस जलराशि का नाम आपको मिलता है मन्नार की खाड़ी के रूप में यह देखने को मिलती है। अगर कल को मन्नार की खाड़ी ऑप्शन में ना हो तो आप कह सकते हो इसका संबंध आपके एक जलराशि से है और इस जलराशि का नाम क्या है? हिंद महासागर के अंदर इसका संबंध देखने को मिलता है। और आगे बढ़ते हैं, हमें पता चलता है कि आज वर्तमान समय की अगर हम चर्चा करें तो वर्तमान समय में दोस्तों यह हमें जगह-जगह से खंडित रूप में देखने को मिलता है। और ये खंडित जो चट्टानी टुकड़े पाए जाते हैं, इन खंडित चट्टानी टुकड़ों के अंदर यूरेनियम की प्रधानता पाई जाती है। तो आप कह सकते हो कि इसके बारे में कि यहां मिलने वाली, यहां मिलने वाली चट्टानों में, चट्टानों में खनिजों की आपके प्रधानता देखने को मिलती है। तो आपके खनिजों में अगर हम बात करते हैं तो उसमें प्रमुख जो खनिज है वो आपके कौन सा है? यूरेनियम की प्रधानता देखने को मिलती है। तो मित्रों ये आपको लर्न रखना है राम सेतु, जो कई बार आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। राम सेतु, आदम का पुल, सेतु समुद्र, विस्तार है भारत व श्रीलंका के मध्य, संबंध है मन्नार की खाड़ी से या हिंद महासागर से, और यहां मिलने वाली चट्टानों में यूरेनियम खनिज की प्रधानता देखने को मिलती है। दोस्तों और आगे बढ़ते हैं, अगर हम थोड़ा और आगे बढ़े तो हमारे सामने दो शब्द आते हैं। एक तो शब्द आता है आपके प्लेटफॉर्म और एक शब्द आता है रेल मार्ग। रेल मार्ग। अगर आप प्लेटफॉर्म को लेकर बात करते हैं तो प्लेटफॉर्म को लेकर आता है क्वेश्चन। उससे पहले मैं आपको प्लेटफॉर्म बता देता हूं, प्लेटफॉर्म क्या होता है। प्लेटफॉर्म से तात्पर्य दोस्तों ऐसा स्थान जहां से यात्री व सामान रेल में चढ़ाए व उतारे जाते हैं, उस ऊंचे स्थान को प्लेटफॉर्म कहा जाता है। और अगर क्वेश्चन आ जाता है इस प्लेटफॉर्म को लेकर कि आप तो हमें यह बताइएगा कि विश्व का अगर हम बात करना चाहें सबसे लंबा आपके प्लेटफॉर्म कौन सा है, तो इसका जो सही आंसर व सटीक आंसर होगा वो होगा आपके गोरखपुर। कि आपके विश्व का सबसे लंबा जो प्लेटफॉर्म है वो आपके देखने को मिलेगा गोरखपुर। और गोरखपुर का संबंध जानना चाहें उत्तर प्रदेश में यह स्थित है, और उत्तर प्रदेश का संबंध कहां से है? भारत से।
जबकि हमें विदित है कि अगर बात आती है इसको लेकर कि ये साहब आपके लंबा है तो इसकी लंबाई तो आपके 1.3 किलोमीटर इसकी लंबाई देखने को मिलती है। तो ये तो हुआ साहब आपके प्लेटफॉर्म को लेकर। अब रेल मार्ग को लेकर क्वेश्चन आता है और रेल मार्ग को लेकर जो क्वेश्चन आता है वह आपके क्वेश्चन क्या बनता है वो जरा सुनिएगा। क्वेश्चन आता है रेल मार्ग भी हमें बताइए साहब, और वो रेल मार्ग भी कैसा होना चाहिए, विश्व का सबसे लंबा हम जानना चाहेंगे रेल मार्ग। तो विश्व का सबसे जो लंबा रेल मार्ग मिलता है उस सबसे लंबे रेल मार्ग के बारे में बात करें तो उस रेल मार्ग का नाम आपको देखने को मिलता है ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग के रूप में इसका संबंध देखने को मिलता है। तो ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग है। अब बात आती है इस रेल मार्ग के बारे में कि साहब इस रेल मार्ग का विस्तार कहां पर फैला हुआ है। तो मित्रों इस रेल मार्ग का जो विस्तार है वह आपके दो महाद्वीपों में देखने को मिलता है, यूरोप व एशिया में इसका विस्तार देखने को मिलता है। इसलिए हम इसको सम्मिलित रूप से कह देते हैं कि इसका विस्तार जो फैला हुआ है वह यूरेशिया में फैला हुआ है, या आप कह सकते हो इसका विस्तार रूस में देखने को मिलता है। अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि रूस में फैला हुआ है और यूरेशिया में फैला हुआ है, लेकिन स्थान तो आपके एक स्थान का नाम तो है सेंट पिट्सबर्ग से, सेंट पिट्सबर्ग से वलाडी वोस्टक तक इसका विस्तार देखने को मिलता है। और यह विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग है। इसकी लंबाई को लेकर बात करते हैं बानवे नवासी किलोमीटर लगभग इसकी आपको क्या देखने को मिलती है, लंबाई देखने को मिलती है। तो ये हुआ दोस्तों आपके दो क्वेश्चन, एक तो आपके प्लेटफॉर्म को लेकर क्वेश्चन और एक आपके रेल मार्ग को लेकर क्वेश्चन। इससे और आगे बढ़िएगा दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है कि हमसे कहा जाता है प्रायद्वीप को लेकर क्वेश्चन आता है। और दोस्तों प्रायद्वीप का मतलब हम जानते हैं कि प्रायद्वीप का मतलब होता है धरातल का वह भूभाग, या या आप कह सकते हो यह है स्थल, और स्थल का वह भूभाग जो आपके तीन ओर से आपके जलराशि से घिरा हुआ होता है, ऐसा स्थल अगर आप जानना चाहें किस नाम से जाना जाएगा, तो मित्रों ऐसे भूभाग को आपके क्या कहा जाता है, प्रायद्वीप कहा जाता है। तो अपने इस प्रायद्वीप को लेकर एग्जाम के कुछ क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन बनता है आपके विश्व स्तर को लेकर, और विश्व स्तर में हम बात करते हैं तो दो क्वेश्चन हमको देखने को मिलते हैं। पहला क्वेश्चन मिलता है विश्व स्तर पर कि विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप। एक तो क्वेश्चन आया विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप, और दूसरा जो क्वेश्चन आता है वह क्वेश्चन आता है विश्व का सबसे लंबा प्रायद्वीप। दो क्वेश्चन आपको देखने को मिले, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप और मित्रों विश्व का सबसे लंबा प्रायद्वीप। अगर इन दोनों के आंसर जानना चाहें तो आपके सबसे बड़ा जो प्रायद्वीप है उस प्रायद्वीप का नाम आता है दोस्तों, इसे कहा जाता है अरब का प्रायद्वीप, अरब के प्रायद्वीप के रूप में देखने को मिलता है। जबकि लंबे की बात आ जाती, बड़ा तो क्षेत्रफल से है, लंबे के बारे में बात आती है तो फिर आपका आंसर आएगा भारत का प्रायद्वीप, कि भारत का सबसे आपके लंबा जो प्रायद्वीप है वह प्रायद्वीप आपके कहलाता है भारत का प्रायद्वीप कहलाता है। ये क्वेश्चन आपको एशिया के संदर्भ में पढ़ने को मिलेंगे। इससे और आगे बढ़ते हैं तो आपके एक क्वेश्चन और आता है दोस्तों, और क्वेश्चन सुनिएगा। क्वेश्चन पूछा जाता है पूरे संसार को लेकर, पूरे विश्व को लेकर, कि आप बताइएगा विश्व में ऐसा कोई देश बताइएगा जो आपके बात कर ली जाए गेहूं, चावल, मछली, तंबाकू, इन सब का आपके क्या करता है, सर्वाधिक उत्पादन करता है।
तो क्वेश्चन सुनिएगा ध्यान से। क्वेश्चन बना, विश्व का ऐसा कौन सा देश है जो आपके सबसे ज्यादा गेहूं, सबसे ज्यादा चावल, सबसे ज्यादा मछली व सबसे ज्यादा तंबाकू का उत्पादन करता है? तो दोस्तों उस देश के बारे में हम बात करते हैं तो उस देश का नाम मिलता है चीन। कि चीन के द्वारा विश्व में सर्वाधिक गेहूं, चावल, मछली व तंबाकू का उत्पादन किया जाता है। जबकि दोस्तों विश्व स्तर पर बात की जाती है तो विश्व स्तर पर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हमसे पूछा जाता है कि विश्व में सर्वाधिक, अगर आप बात करते हैं अभ्रक को लेकर, कि विश्व में सर्वाधिक अभ्रक का अगर हम बात करना चाहें उत्पादन, तो आपके विश्व में सर्वाधिक अभ्रक के उत्पादन में अगर फर्स्ट नंबर पर कोई देश आता है तो मित्रों उस देश का नाम आता है भारत देश देखने को मिलता है। ये स्थितियां आपको देखने को मिलती है इसके बारे में। और जरा आगे बढ़ते हैं तो आपके नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फिर विश्व स्तर को लेकर आपके, और इसमें फिर पूछा जाता है कि अगर आप संसार को लेकर ही बात करते हैं और क्वेश्चन आता है विश्व का सर्वाधिक, विश्व का सर्वाधिक अगर आप बात करते हो तो विश्व में सर्वाधिक जलपोत, या आप इसको कह सकते हैं जलयान, विश्व में सर्वाधिक जलपोत या जलयान उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? तो उस देश का नाम मित्रों मिलेगा, उस देश का नाम मिलेगा जापान। कि जापान आपके सबसे ज्यादा पानी में चलने वाले जहाज का आपके उत्पादन करता है, निर्माण करने में अग्रिम स्थान रखता है। जबकि दोस्तों आप बात करते हो इसी विश्व स्तर को और आगे बढ़ाते हैं और क्वेश्चन आता है हमारे कि हमसे पूछा जाता है विश्व का, हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा स्थलारुद्ध, या आपके इसी को कह दिया जाता है स्थलाबद्ध, स्थलाबद्ध, या इसका और भी शाब्दिक अर्थ जानना चाहें, आसान व सरल भाषा में जानना चाहें तो इसका शाब्दिक अर्थ होता है जमीन से घिरा हुआ, जमीन से घिरा, जमीन से घिरा हुआ।
तो आपके ये जो क्वेश्चन है इसका हम आंसर जानना चाहें तो विश्व का सबसे बड़ा जो देश देखने को मिलेगा उस देश का नाम मिलता है मित्रों कजाकिस्तान। कि कजाकिस्तान आपके नंबर एक पर आता है और कजाकिस्तान ऑप्शन में नहीं होता है तो आपके दूसरे नंबर पर आता है मंगोलिया। और दोनों का संबंध आपके कहां से देखने को मिलता है? हमारे इसी एशिया महाद्वीप से इन दोनों का संबंध देखने को मिलता है। कि ऐसा देश बताइए जिसके चारों तरफ आपके महासागर की सीमा नहीं लगती हो, स्थलीय सीमा लगती हो, वह आपके विश्व का सबसे बड़ा स्थलारुद्ध या स्थलाबद्ध या जमीन से घिरा हुआ देश कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आता है विश्व स्तर को लेकर ही, और क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर हम संसार को लेकर बात करें तो हमसे पूछा जाता है विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा नदीकृत हम जानना चाहेंगे द्वीप। कि विश्व का सबसे बड़ा नदीकृत अगर आप कोई द्वीप है जिसका निर्माण नदी के द्वारा होता है वह द्वीप कौन सा है, तो उसका जो आंसर आता है मित्रों वो आंसर आपको मिलता है मांजुली द्वीप। और मित्रों मांजुली द्वीप को लेकर बात करें तो मांजुली द्वीप का जो संबंध है वह आपके संबंध देखने को मिलता है कहां से? असम राज्य से इसका संबंध देखने को मिलता है। और अगर हम बात करते हैं असम राज्य का संबंध कहां से है? भारत से। और हमने जानना चाहा इस आपके किस नदी के द्वारा निर्मित है, तो यह आपके किस नदी के द्वारा निर्मित है? ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा इस मांजुली द्वीप का क्या किया जाता है? निर्माण किया जाता है। तो आपके विश्व का सबसे बड़ा नदीकृत द्वीप पूछा जाता है तो वो द्वीप कौन सा जाएगा? मांजुली द्वीप देखने को मिलेगा। और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, विश्व स्तर पर फिर क्वेश्चन आपके पढ़ने को मिलता है कि विश्व का हम जानना चाहेंगे सबसे बड़ा डेल्टा, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा। तो विश्व दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा जो डेल्टा देखने को मिलता है उस डेल्टे का नाम आप जानना चाहें तो उस डेल्टे का नाम है सुंदरवन का डेल्टा। और ये जो सुंदरवन का डेल्टा है, इस सुंदरवन के डेल्टे का जो विस्तार मिलता है उस विस्तार की बात करें तो इसका विस्तार दो देशों में मिलता है, भारत प्लस बांग्लादेश। इसका विस्तार जो मिलता है वह आपको दो देशों में मिलता है, एक तो मित्रों भारत और दूसरा मिलता है बांग्लादेश। कि भारत व बांग्लादेश में यह फैला हुआ है। और दूसरे नंबर पर बात करें तो दूसरा क्वेश्चन आता है सुंदरवन का जो डेल्टा है इसका निर्माण दो नदियों के द्वारा निर्मित होता है, एक तो आपके गंगा और दूसरी आपके ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा आपके यह क्या होता है, निर्मित होता है। यह स्थितियां आपको देखने को मिलती है एशिया महाद्वीप के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के रूप में। और जरा आगे बढ़ते हैं तो एशिया महाद्वीप के संदर्भ में और आगे बढ़ते हैं तो एक क्वेश्चन और आता है। अगर केवल एशिया को आधार माना जाए तो एशिया के दो क्वेश्चन आपको अक्सर पढ़ने को मिलेंगे। दो तीन क्वेश्चन बता देता हूं। एक तो क्वेश्चन मिलता है एशिया महाद्वीप को लेकर। एशिया महाद्वीप का पूछा जाता है सबसे बड़ा द्वीप, कि एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप पूछा जाता है। और दूसरे क्वेश्चन को लेकर बात करें तो एशिया महाद्वीप का दूसरा क्वेश्चन बनता है सबसे गर्म स्थान, और तीसरा क्वेश्चन बनता है एशिया महाद्वीप का सबसे ठंडा स्थान। तो अपन इन सभी क्वेश्चनों को लेकर चर्चा करें तो आप क्वेश्चन सुनिएगा। तीन क्वेश्चन हमारे सामने आए और इन तीनों का अगर हम आंसर जानना चाहें तो आप आंसर सुनिएगा। एशिया का सबसे बड़ा जो द्वीप है उस द्वीप का नाम हम जानना चाहें मित्रों तो उस द्वीप का नाम आपको पढ़ने को मिलता है बोर्नियो। और ये जो बोर्नियो द्वीप है इसको लेकर हम बात करते हैं तो इसका संबंध एक देश से देखने को मिलता है और उस देश का नाम आपको पढ़ने को मिलता है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया से इसका संबंध देखने को मिलता है। जबकि बात कर ली जाती है सबसे गर्म स्थान की, तो गर्म स्थान आपको पढ़ने को मिलता है जैकोबाबाद, और जैकोबाबाद का जो संबंध है वह आपके देखने को मिलता है पाकिस्तान से। जबकि सबसे ठंडे स्थान की बात करते हैं तो ठंडा जो स्थान है वो आपको देखने को मिलता है, उसका नाम है बरखोयांस्क। ये बरखोयांस्क जो है इसका संबंध आपको देखने को मिलता है कहां से, रूस देश से इसका संबंध देखने को मिलता है। किसी जमाने में ये बरखोयांस्क जो था यह विश्व का सबसे ठंडा स्थान हुआ करता था, लेकिन मित्रों आज वर्तमान में किसका रह गया है, एशिया का ये सबसे ठंडा स्थान रह गया है। जबकि विश्व का सबसे ठंडा स्थान आपके अंटार्कटिका महाद्वीप में देखने को मिलता है, जिसे आपके वोस्टोक के नाम से जाना जाता है। आज के लिए दोस्तों इतना, फिर मिलते हैं ब्रेक के बाद। जय हिंद, जय भारत।